किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि चने की पैदावार हम कैसे बढ़ाएं। चने की फसल में जब दाना भराव का समय होता है तो उस समय पर हमें कौन सा ऐसा स्प्रे करना चाहिए जिससे कि हम चने की जो पैदावार है वो बढ़ा सकें। बहुत सारे किसान भाई चने की खेती करते हैं, लेकिन उन किसान भाइयों को यह पता नहीं होता है कि चने की पैदावार हम कैसे बढ़ा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा फॉर्मूला बताने वाला हूं जिसके द्वारा आप चने की पैदावार को काफ़ी हद तक बढ़ा सकते हैं, चने का आकार बड़ा बना सकते हैं। किसान भाइयों, अगर चने की फसल में दाना भराव अच्छे तरीके से होगा, दाने में वजन होगा, तो हमारी पैदावार ज़्यादा निकलेगी और हमें ज़्यादा मुनाफा मिलेगा। तो वह फॉर्मूला कौन सा है जिसके द्वारा हम पैदावार को बढ़ा सकते हैं, तो उसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मैं देने वाला हूं। किसान भाइयों, वीडियो को शुरुआत से लेकर लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ जाए। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले चैनल को नीचे जो आपको लाल अक्षरों में सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में आई घंटी के निशान को जरूर दबाइए ताकि आगे भी इसी प्रकार की जानकारी आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। किसान भाइयों, अब बात करते हैं चने की फसल के बारे में। तो इस समय पर अधिकतर क्षेत्रों में चने की फसल में दाना भराव का समय चल रहा है। फूल से फल बन चुका है और फल में दाना भराव का समय इस समय पर चल रहा है। तो अब जो हमारी फसल में दाना भराव का समय है तो उस फसल में, उस फल में जो दाना बनने वाला है उस दाने को कठोर और चमकीला और वजनदार बनाने के लिए हमें कुछ पोषक तत्वों का की पूर्ति करना चाहिए। किसान भाइयों, जब चने की फसल में दाना भराव का समय होता है तो उस समय पर फसल को पोटास की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। पोटास के साथ साथ में कुछ परसेंट सल्फर की भी ज़रूरत यहाँ पर फसल को पड़ती है। अगर हम पोटास और सल्फर की पूर्ति दाना भराव के समय करते हैं तो चने की फसल में जो दाना बनता है उस दाने का आकार भी बढ़ता है और वह वजनदार भी बनता है। इसके अलावा चने का जो छिलका रहता है वो काफ़ी मजबूत बनता है। तो अब इन सभी चीज़ों के लिए हमें डालना है इसमें एन पी के जीरो जीरो पचास। किसान भाइयों, एन पी के जीरो जीरो पचास पानी में घुलनशील खाद है जिसका हम स्प्रे कर सकते हैं। अगर चने की फसल में हम एन पी के जीरो जीरो पचास का स्प्रे करते हैं तो इसके द्वारा चने की फसल में पोटास और सल्फर दोनों की पूर्ति हो जाती है, क्योंकि एन पी के जीरो जीरो पचास में पचास परसेंट पोटास के साथ साथ सत्रह परसेंट सल्फर की मात्रा भी पाई जाती है। तो आपको सल्फर भी अलग से नहीं डालना पड़ेगा, एक ही चीज़ में दोनों चीज़ें मिल जाएगी। मतलब एन पी के जीरो जीरो पचास के रूप में आपको पोटास और सल्फर दोनों ही चीज़ें मिल जाएगी ताकि फसल में बनने वाला दाना भी बढ़िया बने, चमकदार बने। तो अब बात करते हैं इसके स्प्रे के बारे में। तो किसान भाइयों, जब आपकी फसल में दाना भराव का समय चलता है तो उस समय पर आपको एन पी के जीरो जीरो पचास का स्प्रे करना चाहिए। एन पी के जीरो जीरो पचास का अगर आप चने की फसल पर स्प्रे करते हैं तो आप चने की फसल से काफ़ी अच्छी पैदावार निकाल सकते हैं और इसके रिजल्ट भी चने की फसल में काफ़ी शानदार मिलते हैं। अगर आप इसका स्प्रे करना चाहते हैं तो आप एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से एन पी के जीरो जीरो पचास को इसके साथ स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप चाहते हैं एन पी के जीरो जीरो पचास के साथ में एक और चीज़ मिला सकते हैं तो वो है बोरान, क्योंकि बोरान का भी काफ़ी ज़्यादा महत्व होता है। बोरान एक सूक्ष्म पोषक तत्व है जो चने की शाइनिंग बढ़ाता है। किसान भाइयों, अगर आप एन पी के जीरो जीरो पचास को सिंगल डालना चाहते हैं तो भी आप स्प्रे कर सकते हैं, और अगर आप चाहें कि हम बोरान भी डालें तो आप बोरान और एन पी के जीरो जीरो पचास दोनों को एक साथ में मिक्स करके स्प्रे कर सकते हैं। एक किलोग्राम जीरो जीरो पचास स्प्रे करना है और ढाई सौ ग्राम बोरान आपको प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे करना है। दोनों चीज़ों को आप एक साथ मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, गारंटी के साथ मैं कह सकता हूं कि आपकी चने की फसल में आपको इन दोनों चीज़ों का काफ़ी शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। और अगर आप रिजल्ट देखना चाहते हैं तो आपके खेत में साइड में थोड़ी बहुत जगह छोड़ देना, वहाँ पर इसका स्प्रे मत करना, आपको रिजल्ट भी खुद ब खुद देखने को मिल जाएंगे। तो किसान भाइयों, जानकारी आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।